Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. स्वागत सबका आप सबका। और यहाँ पर हम बताने जा रहे हैं आपको ट्रिग्नोमेट्रिक शॉर्टकट देखेंगे। अब हम जो नया सीरीज शुरू कर रहे हैं वो हम शॉर्टकट सीरीज पर शुरू कर रहे हैं कि हम क्वेश्चंस को किस तरीके से शॉर्ट ट्रिक से करेंगे, बहुत जल्दी से आंसर लाने पर। इस पर हम कुछ वीडियोस आपके सामने लेकर के आएंगे। तो अभी हम सबसे पहला जो शॉर्टकट लेकर के आ रहे हैं आपके सामने वो है ट्रिग्नोमेट्री का। आइए देखते हैं ये शॉर्टकट किस तरीके से काम करता है। तो शॉर्टकट क्या है, इसको ट्रिक कह लीजिए कि अगर आपके पास कभी भी कोई स्ट्रक्चर इस तरीके की आ रही है, देखिए sine theta one plus sine theta two plus sine theta three, okay, और प्लस साइन थीटा एन, ये आपके पास में ऐसी कोई स्ट्रक्चर आ रही है और डिवाइडेड बाई आपके पास क्या है, cos theta one plus cos theta two plus cos theta three plus cos theta four and up to up to up to plus करके कितनी है, कॉस थीटा एन। अगर आपके पास कोई ऐसी स्ट्रक्चर आ रही है तो इसका डायरेक्टली रिजल्ट आप याद रखिए, इसका रिजल्ट होता है tan of theta one plus theta two plus theta three plus up to up to up to plus theta n whole divided by कितना, whole divided by N. Yes, ये आप इसको डायरेक्टली इसका रिजल्ट याद रखिए। अगर कोई ऐसा क्वेश्चन आपके पास आया है sine theta one plus sine theta two plus sine theta three plus sine theta four up to up to up to theta n तक की स्ट्रक्चर दी गई है, अपॉन में एन है, सॉरी अपॉन में कॉस के टर्म्स हैं, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। अब एक चीज़ और याद रख लीजिए कि आ, ये हो गया है, ठीक है ना, और इसी का अगर उल्टा कर दोगे आप, अगर ऊपर कॉस के टर्म आ जाएंगे और नीचे किसके आ जाएंगे, साइन के आ जाएंगे। ओके, तो इससे एक रिजल्ट तो आपका ये बन गया। दूसरा रिजल्ट आपके पास क्या बन जाएगा, अगर आपके पास ऊपर है cos of theta one plus cos theta two plus cos theta three plus cos theta four plus up to up to आपके पास है cos theta n, okay, divided by sine theta one plus sine theta two up to up to up to कितना है, साइन थीटा एन। तो अब यहाँ पर ये स्ट्रक्चर किस में जाएगी, देखो साइन अपॉन कॉस थी तो कॉट में टेन में जा रही थी, और अगर कॉस अपॉन साइन है तो किस में जाएगी, कॉट में जाएगी ये स्ट्रक्चर। तो आंसर क्या हो जाएगा, cot of theta one plus theta two plus up to up to theta n upon कितना, एन। ओके, मतलब एक तरीके से क्या कर दिया, यहाँ पे एंगल्स का मीन ले लिया है, एंगल्स का क्या ले लिया है, मीन ले लिया है। ओके, तो ये आप इस स्ट्रक्चर को याद रखिए। आइए आपके लिए एक क्वेश्चन तो कर दिया जाए, है ना। एक क्वेश्चन देखते हैं जो आपके एग्जाम में आया हुआ है। क्वेश्चन क्या है, देखिए क्वेश्चन पूछा गया है sine three theta, sine three theta plus sine five theta plus sine seven theta plus sine nine theta plus sine nine theta और डिवाइडेड बाई यही होते हैं एंगल्स। ओके, बस कॉस के हैं, तो cos of three theta plus cos of five theta plus cos of seven theta plus cos of कितना, Nine theta. Okay, अब आपको देखिए इसकी वैल्यू निकालनी है कि इसकी वैल्यू क्या होगी। तो मैंने जैसे आपको ट्रिक से बताया, ट्रिक मैंने क्या बताई कि साइन ऑफ है ना, साइन के वही है कॉस के वही है, तो बस साइन और कॉस के वही है, तो सॉरी साइन नहीं आएगा, यहाँ पे टेन आता है। ओके, सारे एंगल्स का सम करके डिवाइड बाई जितने नंबर्स ऑफ एंगल हैं उनको डिवाइड कर दो। तो यहाँ पे देखिए क्या आ जाएगा, three theta plus five theta plus seven theta plus कितना नाइन थीटा डिवाइड बाई कितना कर दीजिए, क्योंकि चार एंगल है तो फोर कर देंगे। सो टेन ऑफ कितना, three plus five eight plus seven fifteen, fifteen plus nine twenty four by four. So answer और थीटा भी रहेगा। सो आंसर कितना आ गया, tan of six theta. Okay, और यही क्वेश्चन अगर कॉस अपॉन साइन की फॉर्म में आ जाता तो आपका आंसर कितना आ जाता, कॉट ऑफ सिक्स थीटा। तो फिलहाल इसका आंसर क्या है, tan of six theta. So it is done. आइए दोस्तों एक और क्वेश्चन देखते हैं, इसी ट्रिक पर बेस्ड ये क्वेश्चन है। ओके, क्वेश्चन देखिए क्या लिखेंगे, cos of three theta plus cos of five theta plus cos of seven theta divided by sine of three theta plus sine of five theta और प्लस कितना है साइन ऑफ सेवन थीटा। तो अभी मैंने जो आपको ट्रिक बताई थी वो किसके लिए बताई थी, साइन अपॉन कॉस के लिए। अब ये जस्ट उसका रेसिप्रोकल है, मतलब आंसर भी क्या हो जाएगा, जस्ट रेसिप्रोकल हो जाएगा। सो आंसर हो जाएगा किसमें, पिछला वाला आंसर टेन में आ रहा था, ये वाला आंसर आ जाएगा कॉट में। तो cot of three theta plus five theta add कर दीजिए, तीन और पाँच आठ, आठ और सात कितना हो गया पंद्रह, फिफ्टीन थीटा बाई कितना थ्री। सो इसका आंसर कितना आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा so simple cot of five theta. Okay, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, cot of five theta. Done. चलिए दोस्तों देखिए अगले शानदार रिजल्ट की बात करते हैं। अगला रिजल्ट मैं आपको बता रहा हूँ, उसमें स्ट्रक्चर को आपको देखना पड़ेगा। अगर आपके पास कोई ऐसा स्ट्रक्चर हो कि बीच का एंगल साइन थीटा हो, ओके, यहाँ का एंगल इससे छोटा हो, कितना हो 60 माइनस थीटा, और यहाँ का एंगल कितना हो, बड़ा हो इससे 60 प्लस थीटा। ओके, तो तीन प्रकार के ट्रिक बनेंगी। अगर आप इसको रेडियन में देखना चाहते हो तो लियो भाई आपके लिए ये भी लिख देता हूँ मैं, sine theta, this angle will be pi by three minus theta and this angle has to be pi by three plus theta. Okay, तो और एक तो ये स्ट्रक्चर बन गई किसके लिए, साइन के लिए। ओके, और दूसरा स्ट्रक्चर देखिए, अगर ये कॉस के लिए बनेगी, कॉस थीटा, यहाँ पे कितना आएगा cos of sixty minus theta, और यहाँ पर कितना आएगा cos of sixty plus theta. अगला स्ट्रक्चर देखिए, अगला स्ट्रक्चर है, दोनों को डिवाइड कर दीजिए तो टेन थीटा यहाँ पर आ जाएगा tan of sixty minus theta, और इधर पे कितना आ जाएगा टेन सिक्सटी प्लस थीटा। तो तीनों टाइप के स्ट्रक्चर के लिए मैं आपको रिजल्ट बता रहा हूँ जो ट्रिक का काम करेंगे। देखिए इसका आंसर आएगा वन बाई फोर और साइन में कितना three theta. Okay, one by four sine of कितना थ्री थीटा। एक सेकेंड भाई, One by four sine of कितना? थ्री थीटा। ये पहला रिज़ल्ट बनेगा। One by four sine three theta. देखिए यहाँ पे थ्री रहेगा और यहाँ पे क्या रहेगा? फोर रहेगा, ओके। आप काफ़ी दिनों बाद जब लगाएँगे तो आपको याद आएगा वन अपॉन थ्री, बट याद रखिएगा one upon four sine three theta. इसमें कितना आएगा? इसमें आएगा only one by four cos three theta. बस यहाँ पे कॉस है तो कॉस थ्री थीटा। अब दोनों को डिवाइड कर देंगे तो इसमें वन अपॉन फोर से वन अपॉन फोर कैंसिल हो जाएगा और ये केवल कितना आएगा? टेन थ्री थीटा। तो टेन थ्री थीटा का एक जोरदार फॉर्मूला भी समझ लीजिए इसको कि tan three theta is equal to है ना, टेन सिक्सटी माइनस थीटा। एक बार मैं फिर से लिख देता हूँ मेमोरी रिकॉल करने के लिए। So tan three theta equal to बीच में किसको फंसाओ? टेन थीटा को। इधर किसको आने दो? इधर आने दो टेन सिक्सटी माइनस थीटा को। इधर किसको आने दो? इधर आने दो टेन सिक्सटी प्लस थीटा को। तो एक गजब वाली ट्रिक का काम करेगी, इससे काफ़ी सारे अच्छे अच्छे फॉर्मूले बनते हैं। एक बार फिर से रिकॉल कर लेना। One upon four sine three theta किसके लिए आता है? साइन के लिए आता है। One upon four cos three theta किसके लिए आता है? कॉस के लिए आता है। और इसमें वन अपॉन फोर नहीं आता है, केवल टेन थ्री थीटा आया करता है। ओके, डन। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन करते हैं इस ट्रिक को समझने के लिए। ये क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, value of the sine twenty, sine forty, sine sixty into sine eighty. कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को? तो इस क्वेश्चन में इस ट्रिक लगाने के लिए सबसे पहले मैं साइन सिक्सटी को एक तरफ कर लेता हूँ और आपको साइन ट्वेंटी को बीच में लेना पड़ेगा। ओके, जैसे ही आप साइन ट्वेंटी को बीच में लेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर आप क्या लिख सकते हैं, साइन साइन फोर्टी है ना, तो साइन फोर्टी को अभी एक लाइन के लिए तो यही लिखे रहने दो और इसको साइन एट्टी लिख लो। ओके, और साइन सिक्सटी की वैल्यू कितनी कर दो, साइन सिक्सटी की value root three by two, मतलब मैंने इसको सबसे साइड में कर दिया, इसकी value root three by two यहाँ पे आ चुकी है। ओके, अब साइन ट्वेंटी को साइन ट्वेंटी लिखे रहने दो, छोटा सा एंगल है। अब आप देखो, क्या आप साइन फोर्टी को साइन सिक्सटी माइनस ट्वेंटी नहीं लिख सकते हो? बिल्कुल लिख सकते हो। तो sine pi by three sixty minus theta, क्या एट्टी को आप साइन सिक्सटी प्लस ट्वेंटी लिख सकते हो? बिल्कुल लिख सकते हो। तो ये कितना हो जाएगा, sine sixty plus theta, sixty plus twenty, और ये रूट थ्री बाई टू तो बना ही हुआ है। अभी मैंने आपको ये इसकी ट्रिक पढ़ा दी है। क्या ट्रिक पढ़ाई है? One upon four sine three theta, तो थ्री इंटू थीटा की जगह कौन खेल रहा है? ट्वेंटी डिग्री खेल रहा है थीटा की जगह पे, इंटू कितना हो गया? Root three multiply by root three, one upon four, ये कितना बन गया? बीस गुणे तीन साठ हो गया। Sine sixty degree equal to कितना होता है? रूट थ्री बाई टू होता है। इंटू कितना हो गया? थ्री, तो root three into three three, और ये हो जाएगा फोर टू जा एट। एक मिनट भाई, कोई गलती हो रही क्या? हाँ, one upon four sine two into sixty root three by two, और ये अच्छा यहाँ का टू भूल गया ना तभी तो, ये देखो भाई ऐसी गलतियाँ होती हैं एग्जाम में, भूलना मत लिखने में। सो टू फोर टू ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा कितना हो गया? सिक्सटीन, तो आंसर कितना हो गया इसका? थ्री बाई सिक्सटीन। ठीक है ना, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना, लिखने में समय पूरा पूरा ध्यान रखना, बहुत सारी मिस्टेक होती है एग्जाम में जो सिलेक्शन से बाहर कर देती हैं, प्लीज़ उनका ध्यान रखिएगा। चलिए देखिए अगला अगला ट्रिक लेकर के चलते हैं। क्वेश्चन कह रहा है the value of tan alpha into tan alpha plus sixty, okay, फिर इसके बाद में क्या है tan alpha into tan alpha minus sixty, और इसके बाद है tan alpha plus sixty into tan alpha minus sixty. देखिए सबसे पहले ऑप्शंस को देखिए, आधा कॉम्स तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम में हमारा ऑप्शन कर देते हैं, तो ऑप्शन को देख करके क्या समझ लगा सकते हैं कि कोई भी चारों चारों जो ऑप्शंस हैं वो अल्फा पे डिपेंड नहीं कर सकते हैं। मतलब ये जो क्वेश्चन है अल्फा की हर एक वैल्यू पे वैलिड है, कोई कंडीशन भी नहीं दी गई है। तो आप एक काम करिए, सबसे पहले ऑप्शन क्लैश भी नहीं हो रहे तो आप अल्फा की कोई वैल्यू डाल दीजिए, तो बेस्ट रहेगा alpha equal to zero degree यहाँ पे डाल दीजिए। तो अगर आप alpha equal to zero degree डालते हैं तो देखिए आंसर की क्या सिचुएशन बनती है भाई। पहला टर्म कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, दूसरा भी कितना हो जाएगा जीरो, और तीसरा हो जाएगा tan alpha minus sixty, okay, यानी कि टेन ऑफ कितना हो गया माइनस सिक्सटी, और दूसरा कितना हो गया टेन अल्फा प्लस सिक्सटी। अच्छा पहला वाला प्लस सिक्सटी होगा, दूसरे वाला माइनस सिक्सटी होगा, नहीं उसमें भी कंफ्यूज हो जाएंगे बच्चे। Ten into minus sixty, okay minus बाहर आ जाएगा, ये कितना हो गया भाई साहब, ये हो गया प्लस रूट थ्री इंटू ये कितना हो गया माइनस रूट थ्री, तो आंसर कितना आएगा इसका माइनस थ्री। तो बहुत ध्यान रखिएगा कि TRIGONOMETRY के बहुत सारे क्वेश्चन तो होते हैं वो डायरेक्टली क्या होते हैं वो ऑप्शन देख करके ही क्लियर हो जाते हैं, ओके। उसमें यदि कोई कंडीशन ना दी हो और ऑप्शन पे मैच ना, ऑप्शन, अ, मतलब जो है किसी एंगल पे डिपेंड ना कर रहे हो तो जरूर ऐसे क्वेश्चंस को सीधे ऑप्शन पुट करके कर लें। डन। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि द वैल्यू ऑफ, आपको वैल्यू बतानी है, ओके, वैल्यू किस चीज़ की बतानी है, cos alpha cos beta minus gamma plus cos beta sine gamma minus alpha and cos gamma sine alpha minus beta, इसकी आपको वैल्यू बतानी है। तो देखिए और कोई कंडीशन तो नहीं दी गई है, चारों ऑप्शन दिए गए हैं वो भी कांस्टेंट में दिए गए हैं। तो मैं कहूँगा आपसे आप यहाँ पर एक कंडीशन पुट कर लीजिए, ओके, एक कंडीशन यहाँ पे पुट क्या कर लीजिए, सबसे पहले alpha equal to beta equal to gamma लेने की कोशिश कीजिए, ओके। अगर आप alpha equal to beta equal to gamma ले लेते हैं तो देखिए यहाँ पर कितना आ जाएगा यहाँ पे, ओके, यहाँ पे आपके पास में कितना आ जाएगा, ए, एक मिनट, हाँ ठीक है, ये यहाँ पे थोड़ा सा मैंने गलती कर दी क्या, हाँ बिल्कुल सही, क्वेश्चन में गलत लिख दिया है, यहाँ पे साइन कर दिया है। तो ऐसा करने से देखिए बीटा और गामा इक्वल है तो ये कितना बन गया, साइन जीरो बन गया, तो ये बन गया cos alpha into sine zero. इतना ज़्यादा क्यों लिखा जाए, बच्चे समझ लेंगे। ये वाला टर्म कितना बन गया, जीरो हो गया, ये वाला टर्म भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ये वाला टर्म भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्यों, बीटा माइनस बीटा जीरो, ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, तो डायरेक्टली इसका आंसर कितना आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा जीरो, जो कि ऑप्शन नंबर ए में बैठा हुआ है। करेक्ट आंसर इसका कितना हुआ, जीरो। तो इस तरीके से एंगल के लिए आप अल्फा बीटा गामा आपको दिए गए हो तो आप किस तरीके से कोई भी शॉर्ट ट्रिक लगा के कर सकते हैं। थोड़े और क्वेश्चन देखेंगे, ये तो हो गया डन। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, the value of the sine to the power six theta plus cos की power six theta plus three sine square theta cos square theta की वैल्यू आपको निकालनी है और वैल्यू कांस्टेंट वैल्यू दी गई है। तो एक तो तरीका क्या है, वही जो आप टेंथ ट्वेल्थ में पढ़ के आए होंगे कन्वेंशनल, इसको होल स्क्वायर का होल क्यूब करके आप इसको बदलेंगे। एक तो तरीका ये है। दूसरा तरीका है कि आप थीटा का कोई भी वैल्यू रख दो, क्योंकि थीटा के लिए किसी भी वैल्यू के लिए ये आपको रिजल्ट सेम दे देगा। तो आपने थीटा इक्वल टू जीरो और पाई बाई टू में दो ऑप्शन आपके सामने दे रहा हूँ। देखो तो एक तो theta equal to zero degree और theta equal to pi by two में दोनों पे आपकी वैल्यू निकलवा की, पाई बाई टू यानी कि नाइन्टी डिग्री पे दोनों पे वैल्यू निकलवाऊंगा। तो देखो अगर थीटा इक्वल टू जीरो पे निकालोगे तो साइन कितना हो गया जीरो, ये कितना हो गया वन, और साइन थ्री के साथ साइन जीरो चला गया तो कितना हो गया जीरो हो गया पूरा का पूरा, मतलब आंसर कितना आया वन।
ओके, और हाँ ठीक है, ये वन हो गया ना, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, वन हो गया। चलो अगला देखो, 90 डिग्री के लिए साइन की पावर 90 की पावर 6 कितना आ जाएगा, वन हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर इसका कितना है, one. C is the correct option. कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। और वैसे आप यदि इसको करोगे तो बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, है ना। होल क्यूब वाली स्ट्रक्चर का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, पहले इसको होल क्यूब लिखना पड़ेगा और फिर काफ़ी कुछ करना पड़ेगा, तो उससे काफ़ी आपको टाइम लग जाएगा। यदि याद दिला दूँ कैसे करते हैं आपके लिए, साइन की पावर इसको लिखोगे आप <clears throat> साइन स्क्वायर थीटा का होल क्यूब, इसको लिखोगे आप कॉस स्क्वायर थीटा का होल क्यूब और plus three sine square theta into cos square theta, ठीक है ना। और ब्रैकेट में इसको <clears throat> इसको ब्रैकेट में आप क्या लिख दोगे, three sine square theta plus cos square theta, A cube plus B cube, और यहाँ पे लिख दोगे ब्रैकेट में sine square theta plus cos square theta, क्योंकि वन लिखने से तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा A A square plus B square, मतलब इसका प्लस इसका होल क्यूब बन जाएगा, जिसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी। तो इतना ज़्यादा समय क्यों लगाया जाए, सीधे शॉर्ट ट्रिक से किया जाए, ये आंसर आ जाएगा, डन। चलिए देखिए फिर से अगला क्वेश्चन आपके सामने। क्वेश्चन कह रहा है the value of the function six into sine की पावर सिक्स थीटा प्लस कॉस की power six theta minus nine sine की power four theta plus cos की four theta four theta plus four की वैल्यू निकालनी है। तो एक तो तरीका आप इसको सॉल्व कीजिए वही अपने टेंथ ट्वेल्थ के तरीके से बहुत ज़्यादा, और दूसरा तरीका ऑप्शन को विजिट कीजिए। देखिए ऑप्शन में जो है क्लियर वैल्यूज़ दी गई हैं, कोई थीटा वीटा का नामो निशान नहीं है, मतलब थीटा की हर वैल्यू पे वैल्यू सेटिस्फाई करेगी। तो मैं क्या करूँगा, theta equal to zero degree रखूँगा। जैसे थीटा इक्वल टू जीरो रखूँगा तो सिक्स साइन जीरो कितना हो गया जीरो, कॉस जीरो कितना होता है वन, और माइनस नाइन साइन जीरो हो गया जीरो, कॉस जीरो कितना हो गया वन, और प्लस कितना फोर हो गया भाई, छः एकम छः और नौ एकम नौ, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये माइनस का नौ है भाई, ध्यान रखना माइनस प्लस का, और ये प्लस चार, छः में से नौ गया कितना हुआ माइनस का तीन, और चार में से तीन गया कितना हुआ बचेगा एक, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा एक, ये हो गया डन। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन इसी ट्रिक से देखते हैं। क्वेश्चन क्या दिया गया है, the value of the cos sixty, cos thirty six, cos forty two and cos seventy eight. Okay, आपको इसकी वैल्यू पूछी गई है, चार ऑप्शंस दिए गए थे वो मैंने लिखे नहीं है, ये कहा गया है। तो देखिए कॉस सिक्सटी को तो बाहर रहने दीजिए। अब मेन चीज़ इन दोनों में देखिए, ये जो है, ये जो 42 है ये 60 से कितना कम है, 18 कम है, और 78 जो है 16 से कितना कम है, 18 ज़्यादा है। तो मुझे किसकी ज़रूरत है, 18 की ज़रूरत है, क्योंकि फॉर्मूला क्या होता है, cos sixty minus theta, cos sixty plus theta और कॉस सिक्सटी ये हुआ करता है, है ना, sorry cos theta, cos sixty minus theta, cos sixty plus theta, और क्या होता है सेंट्रल में कॉस थीटा हुआ करता है। तो फॉर्मूला बन जाता है one upon one upon four sine one upon four sine cos three theta का। अगर साइन होता है तो साइन का बनता है और कॉस होता है तो कॉस का बनता है। तो ऐसा करने के लिए हमें क्या चाहिए यहाँ पे, हमें यहाँ पे कॉस 18 चाहिए, तो मैंने कॉस 18 का ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया। तो देखिए कॉस 18 यहाँ दे दिया और कॉस 18 यहाँ पे डिवाइड कर दिया। कॉस 60 किसमें टूट गया, वन अपॉन टू में, तो बचा क्या मेरे पास cos thirty six upon cos eighteen और अंदर one upon four cos three theta, तो one upon four cos fifty four. इसको मैंने साथ में ले लिया, one upon four one upon वन अपॉइंट टू मल्टीप्लाई होकर कितना बन गया? वन बाई एट और अंदर cos thirty six cos fifty four two का मल्टीप्लाई टू का डिवाइड कर दिया, जिससे कि ये कितना बन गया? नीचे बन गया वन बाई सिक्सटीन और ऊपर फॉर्मूला लग जाएगा two cos A cos B का। ओके तो two cos A cos B equal to cos A plus B plus cos A minus B cos A plus B कितना हो गया? नाइनटी तो ये पूरा का पूरा टर्म कितना हो जाएगा? Zero plus cos A minus B तो that is equal to cos A minus B fifty four minus thirty six मैंने कर लिया तो फिफ्टी फोर माइनस थर्टी सिक्स कितना होता है? एटीन एटीन से एटीन कैंसिल तो अंदर बच गया ज़ीरो और ये बच गया वन और one by sixteen into zero plus one हो गया कितना? वन बाई सिक्सटीन तो इस तरीके से यहाँ पर भी ये ट्रिक कहीं ना कहीं काम करी है। Okay so this question is done चलिए TRIGONOMETRY की अगली SHORT TRICK की तरफ चलते हैं दोस्तों। देखिए क्या है कंसेप्ट। कंसेप्ट ये है कि अगर आपके पास कोई फंक्शन है एफ एक्स इक्वल टू है trigonometric function a cos square x plus b sine square x, okay. अगर आपको पूछा गया है इसकी मैक्सिमम वैल्यू बतानी है तो देख लो भाई मैक्सिमम वैल्यू इसमें जो कोफिशिएंट बड़ा होगा वही इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी। ओके, मतलब जो कोफिशिएंट बड़ा होगा चाहे ए हो या बी हो वो मैक्सिमम वैल्यू होगी। और मिनिमम वैल्यू अगर आपको इससे पूछी गई है तो जो कोफिशिएंट स्मॉल होगा वही इसकी मिनिमम वैल्यू होगी। ओके, तो स्मॉलर कोफिशिएंट यानी कि छोटा जो कोफिशिएंट जो होगी मिनिमम वैल्यू होगी, और जो बड़ा कोफिशिएंट होगी वो क्या होगी, मैक्सिमम वैल्यू। चलिए देखते हैं एग्जाम्पल में। तो एग्जाम्पल में यदि देखते हैं, यदि मान लीजिए आपके पास कोई फंक्शन है z इक्वल्स टू है मान लीजिए seven cos square x plus six sine square x, okay, seven cos square x plus six sine square x. अगर मैं इससे बोलूँ आपकी मैक्सिमम वैल्यू क्या है, आंख मूंद करके आपको मैक्सिमम वैल्यू इसकी कितनी देनी है भाई, सेवन देनी है। और आपको मिनिमम वैल्यू इसकी कितनी देनी है, आंख मूंद करके मिनिमम वैल्यू इसकी आपको कितनी देनी है, छः देनी है। कैसे देखिए, अगर आपके पास में ये वैल्यू जेड है तो जेड है, आप इसको लिख सकते हो cos square x plus six cos square x plus six sine square x, okay, इतना तो कर ही सकते हैं। अब ये देखिए सिक्स हो गया, common sine square x plus cos square x कितना हो गया वन, यानी सिक्स वन या वन, और ये हो गया कितना cos square x plus six, okay. और अब जानते हैं क्योंकि आपको इसकी मैक्सिमम वैल्यू देनी है, मैक्सिमम वैल्यू तो कॉस की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, तो मैक्सिमम वैल्यू जो इसकी बनेगी वो कितनी बनेगी, six plus one that is equal to seven. और कॉस स्क्वायर एक्स की मिनिमम वैल्यू कितनी होती है भाई, मिनिमम वैल्यू कितनी होती है कॉस स्क्वायर की, जीरो होती है, तो six plus zero equal to कितनी हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी। तो ये बहुत अच्छा तरीका है पहचानने का कि जो मैक्सिमम कोफिशिएंट होती है, मतलब कि कोई भी आपके पास क्वेश्चन आ जाए a cos square x plus b sine square x का फॉर्म का, तो जो इसका बड़ा कोफिशिएंट होता है वो उसकी मैक्सिमम वैल्यू होती है। तो याद रखिए कि maximum value equal to bigger, bigger coefficient या you can say larger coefficient जो होगा वो मैक्सिमम वैल्यू होगी, और इसकी जो मिनिमम वैल्यू होगी वो कौन सी होगी, स्मॉलर कोफिशिएंट। स्ट्रक्चर याद रखिएगा, a cos square x plus b sine square x, okay, a cos square theta plus b sine square theta. ये ट्रिक जो है प्लस के लिए वैलिड है, ओके, तो प्लस के लिए ये ट्रिक लगाइएगा, माइनस के लिए ट्रिक मत लगा दीजिएगा, माइनस के लिए दूसरा होगा। डन, ओके। तो आज के लिए इतना ही ट्रिक्स में, और अगली क्लासेस में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।